Hello everybody, welcome to coding scenes. इस वाले वीडियो में बात करेंगे CSS Modules के बारे में और पिछले वाले वीडियो में बात किए थे स्टाइल कंपोनेंट। अब अपने पास दो अप्रोच थे, राइट, ताकि अगर आपका चाहते हो कि आपकी CSS के जो क्लासेस है दूसरे वाले कंपोनेंट पे ना कन्फ्लिक्ट करे ना ओवरलैप करे, तो अपने पास दो ऑप्शन थे। एक थे क्या स्टाइल कंपोनेंट, जो हमने पिछले वीडियो में देखा था, राइट, कि कैसे हम बेसिकली अपने कंपोनेंट के अंदर J S X, JavaScript style से हम स्टाइल बना रहे थे, right, CSS properties लिख रहे थे। दूसरा है अपना CSS मॉडल, जो अभी हम बात करने वाले हैं। अब दो अप्रोच है, दोनों में से जो आपको अच्छा लगे वही यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अपना सेम मोटो है। अगर एक पेंट है, ठीक है, आप एक घर पे कर रहे हो तो उसी घर पे लगना चाहिए, लाइक पड़ोसी घर पे अप्लाई नहीं होना चाहिए, है ना। तो बेसिकली क्या आपका CSS स्कोप होना चाहिए एक कंपोनेंट के साथ, दूसरे कंपोनेंट पे अप्लाई नहीं होना चाहिए। तो कैसा है, एक कंपोनेंट इसका CSS, एक कंपोनेंट इसका CSS, राइट, इसी पे अप्लाई होना चाहिए, ये दूसरे पे नहीं उसका बिगाड़ना चाहिए। तो बेसिकली हमारा मेन यही है कि एक घर के अंदर एक CSS और एक अपना कंपोनेंट फाइल रहना चाहिए और दूसरे को नहीं डिस्टर्ब करे। तो अभी देखिए कैसे करते हैं। बट एक्चुअली हमारे रिएक्ट में, क्योंकि हमने जो रिएक्ट एप्लीकेशन बनाया उसको उसमें यूज़ किया है क्रिएट रिएक्ट ऐप, तो इसीलिए हम इसमें CSS मॉड्यूल यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप ऐसे नहीं करते तो बेसिकली आपको क्या करना पड़ता, CSS मॉड्यूल ऐसे काम नहीं करता। किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर अगर आप CSS मॉड्यूल यूज़ करते हैं तो बेसिकली उस प्रोजेक्ट के अंदर कुछ ना कुछ चाहिए जो इस ट्रांस, मॉड्यूल को ट्रांसफॉर्म करे कोड को, और ताकि आपके ब्राउज़र को समझ में आए, ठीक है। ये एग्जैक्टली डायरेक्टली ब्राउज़र पर रन नहीं कर सकता, तो कुछ ना कुछ प्रोजेक्ट के अंदर चाहिए जो इसको ट्रांसफॉर्म करके एक नॉर्मल कोड में ब्राउज़र को समझाए। लेकिन react script, create react script use कर रहे हैं, आई मीन टू से यहाँ पर हमने जो अपना एप्लीकेशन बनाया वो रिएक्ट सपोर्ट करेगा इस पर, जो भी CSS मॉड्यूल हम लिखेंगे। अब बस देखना है हम कैसे लिखते हैं, राइट। और सुपर इजी है, क्योंकि देखिए अगर आप बेसिकली क्या, यहाँ पे हमने कैसा किया स्टाइल कंपोनेंट में हमने यहाँ पे CSS भी लिख दिया, यहाँ पे हमने नीचे JSX भी लिखा है। तो बेसिकली कैसा है कि बेस्ट अप्रोच क्या रहता है, मतलब जो आपका भी फेवरेट हो, कि आप बेसिकली क्या करो कि आप CSS को अलग लिखो, राइट, JavaScript को अलग लिखो, दोनों को मिक्स ना करो, ताकि बेसिकली CSS का अपना फ़ायदा हो, JS का अपना फ़ायदा, मतलब थोड़ा लुक एंड फील बना रहे, राइट, कन्फ्यूज़न कम हो। तो हम ये CSS मॉड्यूलर अप्रोच ज़्यादा अपनाएंगे, राइट, मतलब आपके ऊपर आप जो यूज़ करना चाहो। पहले इस पर देखते हैं कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो पहले मैं जाऊंगा किस पे, बटन डॉट जे एस पे, राइट। ऑलरेडी मेरा यहाँ पे button dot C S S लिखा है। अब मुझे क्या करना है, इसको कमेंट आउट कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये चीज़।
और मैं वापस कोड को रिवर्ट कर दूंगा जो पहले था। सो, मैं क्या कर दे रहा हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर दे रहा हूँ जो भी था, और बेसिकली यहाँ पे ऐसे था मेरा, ठीक है, ये बटन, और यहाँ पे बटन को मैं कमेंट कर देता हूँ, क्यों? क्योंकि अब हम स्टाइल कंपोनेंट नहीं यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं कमेंट कर देता हूँ और यहाँ पे बेसिकली रिएक्ट यूज़ कर सकते हैं, तो हम यहाँ पे रिएक्ट इंपोर्ट कर लेते। तो इंपोर्ट, राइट, इंपोर्ट वैसे ज़रूरत नहीं है, लेकिन बड़ी वाली रिएक्ट फ्रॉम छोटी वाली React package, right. So React से हमने इंपोर्ट कर लिया। दूसरा हमें एक चीज़ और इंपोर्ट करनी है, हमें इस CSS फाइल को इंपोर्ट करनी पड़ेगी। उससे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसको रीनेम करते हैं बेसिकली, ताकि अपने रिएक्ट को समझ में आए कि ये जो चीज़ है ये नॉर्मल चीज़ नहीं है, एक मॉड्यूल है, ठीक है, और इसको आपको चेंज करना है। तो मैं रिएक्ट को बता रहा हूँ कि button dot module dot C S S है अब ये, ठीक है, और यहाँ पर मुझे इंपोर्ट करनी पड़ेगी कुछ ना कुछ, राइट। तो मैं इसको इंपोर्ट कैसे करूँगा, सिंपल सा, यहाँ पे मैं अब इंपोर्ट लिख के नहीं इंपोर्ट करूँगा, मैं लिखूँगा इंपोर्ट समथिंग, ठीक है। इंपोर्ट समथिंग मतलब लेट्स से मैं क्लासेस लिख रहा, ठीक है, फ्रॉम क्या, तो मैं यहाँ पे दे रहा जो भी यहाँ पे है, लेट्स से बटन, ठीक है, डॉट मॉड्यूल, ये मैंने नाम दे दिया, ठीक है। अब ये मेरा मॉड्यूल हो गया, राइट। और यहाँ पे अपने को ऑलरेडी जैसे हम बताते हैं वैसे CSS बतानी पड़ेगी, ठीक है। तो हमने क्लासेस, आप यहाँ कुछ भी ऐड कर सकते हो, राइट। मैं स्टाइल भी लिख दूँ, आप जो चाहो, बस कुछ इंपोर्ट कर रहे हो आप इससे। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया क्लासेस, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये जो बटन है यहाँ पर, अब यहाँ पे ऐसे हार्ड कोड ना करके मैं क्या करूँगा, ये मेरी क्लासेस से आने वाली है, राइट। ये मतलब button dot module dot C S S से आने वाली है। तो बेसिकली ये, राइट, तो ये सारा चीज़ किस पे आ रहा है अपने को, ये सारा चीज़ आ रहा है क्लासेस पे। तो क्लास एक ऑब्जेक्ट है और मैं इसके अंदर क्या बोल रहा हूँ, बटन, ठीक है। अब अगर मैं चेक करूँ तो एग्जैक्टली काम करेगा क्या, नहीं, राइट। यहाँ पे क्या बोल रहा है, did you mean button dot, okay. तो मैंने ना स्पेलिंग यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, मैंने यहाँ पे ये लिखना था, ठीक है। अब ये इंपोर्ट हो गया, रिफ्रेश, और एग्जैक्टली आप देखोगे एग्जैक्टली वैसे ही काम कर रहा है ना सब चीज़। तो ये तरीका हुआ आपको इंपोर्ट करने का। इससे फ़ायदा क्या हुआ, अगर मैं यहाँ पे जाऊँगा और मैं इसको इंस्पेक्ट करूँगा तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि बेसिकली बटन के बाद जो भी चीज़ें लग रही है ये बटन, ठीक है, और उसके बाद जो बटन दिख रही है इसके बाद कुछ यूनिक की दिख रही है। यानी कि इसने क्या किया, इसने इस बटन, पहले इसने क्या बोला आपका कौन सा कंपोनेंट है, तो उसने बोला बटन, उसके बाद बोला अंडरस्कोर कौन सा क्लास है, तो मैं यूज़ कर रहा हूँ बटन, राइट, ये क्लास है, ठीक है। और उसके बाद इसने अपना यूनिक की जोड़ दिया। इससे क्या होगा कि किसी ने अगर बटन नाम का क्लास भी बनाया रहेगा तो उसके साथ किसी और जगह तो आपको ओवरलैप नहीं होगा, कन्फ्लिक्ट नहीं होगा, राइट। तो यहाँ पे ये फ़ायदा है। और आपको यहाँ पे इंपोर्ट दो ही चीज़ करनी पड़ती है, एक तो import something from button dot module dot C S S, और हाँ इस रिएक्ट को बताना पड़ेगा जब ये कंपाइल करे कि भैया ये इसको as a normal C S S treat मत करो, ये मॉड्यूल है, ठीक है। इससे बस इसको इशारा करते हैं कि तुमको जैसे नॉर्मल प्रोजेक्ट में आपको कुछ ना कुछ करना पड़ता है, रिएक्ट को हम यहाँ पे ऐसे बताते हैं कि इसको तुम ऐसे बिहेव करो जैसे कि ये मॉड्यूल है, ऐसे ट्रीट करो जैसे मॉड्यूल है, राइट। और आप देख रहे हो कि कैसे इतना ईजिली हमने इंपोर्ट किया और यहाँ पे काम करने लगा, राइट। अब आपके पास आपको अपनी चॉइस है, चाहे आप ये यूज़ करो चाहे ये यूज़ करो, है ना। मतलब चीज़ें वही हैं कि आपको स्कोप करना है, आपको मतलब एक घर का चीज़ एक ही घर में रखना है, है ना। यानी कि मैं चाहता हूँ कि बटन का चीज़ बटन की CSS सिर्फ बटन के अंदर ही रहे, राइट, बाकी किसी को डिस्टर्ब ना करे, है ना। तो ये एग्जैक्टली सही काम कर रहा है, है ना। अब यहाँ पे डायनेमिक भी कर सकते हैं। डायनेमिक कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे ऑलरेडी मैं बात करूँ तो हम task input dot J S के अंदर ये यूज़ कर रहे हैं, राइट। अब यहाँ पे भी हम क्या मिक्स कर रहे हैं, तो let's say mix नहीं करते, CSS को अलग ही रखते हैं, राइट। इतना JavaScript में घुसा के क्या रखना। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको कमेंट कर दिया जो भी चीज़ें लिखी थी, राइट। अब मैं ले आया नॉर्मल चीज़ों पे, तो मैं इसको हटा ही देता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे नॉर्मल जैसे मेरा था वैसे कर दिया, सारा चीज़ सही है। अब यहाँ पे भी आपको पता है क्या करना है, पहले तो बताना है CSS रिएक्ट को कि मेरा नॉर्मल CSS नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, JS वाले को रीनेम करूँगा, ठीक है। और मैं क्या करूँगा, इसके डॉट बीच में इसका जो नेमिंग कन्वेंशन है dot module dot C S S रहेगा, ठीक है। अब ये क्या है, एक कंप्लीट चीज़ जो है मुझे एक वेरिएबल भी मिलेगी, आप जो बोलो उसको। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अब मुझे स्टाइल कंपोनेंट की ज़रूरत नहीं, इसको कमेंट कर देते हैं। मैं इंपोर्ट करूँगा, यहाँ पे ऑलरेडी इंपोर्ट कर रहा हूँ बटन, राइट, ये, लेकिन अभी मैं क्या इंपोर्ट करूँगा, CSS वाली, तो इंपोर्ट, ठीक है। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, समथिंग, जैसे यहाँ पे मैं दे रहा styles फ्रॉम, आप क्लासेस भी दे सकते हो, यहाँ पे क्लासेस यूज़ किया, बस आपको दिखाने के लिए आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो। अब मैं यूज़ करूँगा यहाँ पे करेंट डायरेक्टरी से ये फाइल, राइट। अब मैं जैसे ही यूज़ करूँगा मैं स्टाइल यूज़ कर सकता हूँ। अब यहाँ पे अपने को क्या ध्यान देना है कि ये जो styles है यहाँ पे ये यूज़ करना है। तो मैं यहाँ पे गया, अब यहाँ पे जो स्टाइल लिखी है let's say यहाँ पे ये डायनेमिक है, राइट। यहाँ पे इस वैलिडेट सब, सब चीज़ डायनेमिक आ रहा है। तो मैं क्या करूँगा, अब मुझे ऐसे नहीं लिखनी है, ठीक है। हाँ डायनेमिक लिखनी है मुझे यहाँ पर, लेकिन ऐसे नहीं लिखनी है। तो let's say यहाँ पे ऑलरेडी मेरे पास क्लासेज है जो मैंने ऊपर से इंपोर्ट किया है, राइट। क्लास क्या नाम है इसका, styles इस पर किया, राइट। Let's say मैं स्टाइल इस पर रखता हूँ, आप ऐसे कांस्टेंट रखना चाहिए, बस दिखाने के लिए मैं ले रहा कि कुछ भी रख सकते हैं। अब यहाँ पे कैसा है फॉर्म कंट्रोल, अब ये तो वैलिड नहीं है, लेकिन JavaScript में हम कैसे स्ट्रिंग, अगर स्ट्रिंग है उसको भी हम की ट्रीट कर सकते हैं। कैसे, आपको यहाँ पे ब्रैकेट लिखनी पड़ती है, राइट। और इसके बाद इसके अंदर आपको Basically string as a string बताना पड़ता है कि ये स्ट्रिंग है और आप as a valid JavaScript key लिख सकते हो, राइट। तो ये वैलिड JavaScript का की है, राइट, क्योंकि स्ट्रिंग है इसलिए हमने ये ब्रैकेट नोटेशन यूज़ किया। और अगर कैम, कैमल केस रहता तो आप डॉट यूज़ करते। आप चाहे तो इसको हाइफन हटा के भी यूज़ कर सकते हो, नन हाइफन CSS, लेकिन CSS बेसिकली ऐसे अच्छा दिखता है हाइफन, तो हमने ऐसे यूज़ किया। अब यहाँ पे क्या आ रहा है, डायनेमिक की आ रहा है, राइट, मतलब एक डायनेमिक क्लास आने वाला। अगर मैं देखूँ तो अभी भी काम करेगा, अगर मैं ऐड करूँ तो ये बस काम नहीं करेगा, लेकिन बाकी सब चीज़ काम कर रही है, राइट। अभी भी कोई एरर नहीं आ रही। तो मुझे यहाँ पे डायनेमिक लिखना है, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सिंपल सा यहाँ पर मुझे चेक करना है क्या वैलिड है। तो अब मैं यहाँ पे कुछ डायन ऐसे स्ट्रिंग नहीं लिख सकता, ठीक है, कुछ भी। तो मुझे इसके लिए क्या करना पड़ेगा, बैकटिक यूज़ करना पड़ेगा। तो आपको पता है यहाँ पर ऐसे भी लिख सकते हैं, और अगर कुछ आपको डायनेमिक लिखनी है तो आप डॉलर में लिखते हो, है ना, ये चीज़ वैलिड है। अब इसके साथ आप अगर इनवैलिड लिखोगे तो क्या होगा, वो क्लास लग जाएगी। लेकिन यहाँ पे कैसा है, ये हमेशा के लिए लगा रह जाएगा। रिफ्रेश, और एक सेकेंड, यहाँ पर इनवैलिड किसके ऊपर रहे, रहेगी, एक ये अपनी इनवैलिड क्लास जो है डायरेक्ट नहीं अवेलेबल है, किसके ऊपर रहेगी, styles के ऊपर। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, डॉलर styles डॉट इनवैलिड, ठीक है। अगर मैं ये लिखूँगा तो ये देखिए हमेशा के लिए अप्लाई होगी, राइट। और गौर करने वाली बात क्या है कि इसके अंदर ये जो है इनवैलिड करके क्लास है, ठीक है। बेसिकली मैं क्या बोल रहा हूँ, फॉर्म कंट्रोल के ऊपर इनवैलिड है, यानी, यानी कि ये क्लास ही है, राइट। बस बताने के लिए बोल रहा कि फॉर्म कंट्रोल और इनवैलिड अगर एक साथ रहे तो ही ये अप्लाई हो इनपुट पे, लेकिन ये क्लास है। तो मैं यहाँ पे क्या यूज़ कर रहा हूँ, अगर ये दोनों साथ आएंगे तो कैसे देखेंगे, देखिए बेसिकली अगर ये दोनों साथ आएंगे तो आप देख रहे हो बेसिकली फॉर्म कंट्रोल के साथ इनवैलिड भी लग रहा है, लेकिन इनवैलिड लग रहा है, यहाँ पे यूनिक की भी आ रही है ताकि कन्फ्लिक्ट ना करे दूसरे के साथ। आप यहाँ पे देखोगे तो बेसिकली यहाँ पे कहीं ना कहीं ये CSS ऐड कर रहा है, है ना। तो यहाँ देखिए यहाँ बहुत सारे CSS ऐड हो रही है। तो अगर आप देखोगे कि जो भी है हम CSS लिखते हैं यहाँ पे आ जाता है। तो यहाँ पे देख रहे हो बेसिकली यहाँ पे एज अ मॉड्यूल फॉर्म आ रही है, राइट, जो मॉड्यूल का इफेक्ट है कि जो भी आप लिख रहे हो उसके बाद यूनिक की ऐड कर दे रहा है। यहाँ पे आप देखो बटन के भी इसलिए ऐसे कर दिया, तो इससे क्या होगा, इवन दो क्लास सेम रहेंगी लेकिन यूनिक की बाद में आता है तो आपका स्टाइल जो है स्कोप रहेगा, है ना। तो ये देखो कितना अच्छा काम कर रहा है। रिफ्रेश, अब यहाँ पे अपने को डायनेमिक करनी है, राइट। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसके अंदर मैं चेक लगा सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे स्पेस दूंगा, मैं क्या चेक करूँगा, अगर मेरा इनवैलिड है यानी is valid नहीं है तो क्या करो, इनवैलिड क्लास लगाओ, ठीक है। और इसके साथ मैं क्या डबल एंड वाला अप्रोच यूज़ करूँगा, तो ये भी वैलिड है। अभी देखिए रिफ्रेश, जैसे आप ऐसे करोगे इनवैलिड। तो यहाँ पे मैं डायनेमिक भी यूज़ कर पा रहा हूँ, है ना, एज अ मॉड्यूल।
और ये काम भी कर रहा है विदाउट एनी इशू, है ना। बस ध्यान क्या रखना है कि आप बैकटिक इसलिए यूज़ कर रहे हो क्योंकि आप यहाँ पे मल्टीपल चीज़ें यूज़ कर रहे हो, मल्टीपल डायनेमिक चीज़ें यूज़ कर रहे हो, है ना। यहाँ पे कैसे सिंपल सा चीज़ पास करना है, सिंपल से एक वैल्यू, तो करली ब्रेस से चल जाता है। लेकिन जब मल्टीपल है तो फिर हम JavaScript स्टाइल में यहाँ पे लिखते हैं, है ना, कोट्स देकर। और यहाँ पे लेट से आपको मीडिया क्वेरी भी लिखनी है तो आप वो भी लिख सकते हो। अब यहाँ पे नॉर्मली आपको याद होगा तो हम मीडिया क्वेरी कैसे लिखे थे यहाँ पे, राइट, मीडिया, राइट, और इसके अंदर हमने क्या लिखा था, सॉरी, जो भी अपनी क्राइटेरिया है मिन विथ, है ना, और हमने लिखा था यहाँ पे 768 पिक्सल, राइट। ये चीज़ अगर हो तो आप क्या बोल रहे थे, विथ उसका ऑटो कर दो, राइट, यही चीज़ कर रहे थे वहाँ पे ना स्टाइल कंपोनेंट में। कुछ ज़्यादा ही सजेशन ऑटो कंप्लीट हो रहा है यहाँ पे, लेकिन हम यहाँ पे ऐसे नहीं कर सकते। क्यों? हमें अगर CSS में करनी है तो बेसिकली आपको प्रॉपर लिखना पड़ता है। कैसे? आप लिखते हो मीडिया, ठीक है, उसके बाद बोलते हो जो क्राइटेरिया है, तो मैं यहाँ पे क्या दे रहा हूँ, मिनिमम विथ, ठीक है, इसका, और यहाँ पे दे रहा हूँ 768 पिक्सल, अगर इसके ऊपर हो तो ये क्लास अप्लाई होना चाहिए। तो यहाँ पे किसके ऊपर होना चाहिए ये भी बताते हो, राइट। तो मैं बोल रहा हूँ बटन के ऊपर, जैसे नॉर्मल CSS में लिखते हो, राइट, और विथ यहाँ पे मैं ऑटो कर रहा हूँ। अब यहाँ पे आपको हर चीज़ बताना पड़ेगा क्योंकि नॉर्मल CSS style है, ये स्टाइल कंपोनेंट था। ऑलरेडी आप बोल रहे थे कि मैं जो लिख रहा हूँ बटन के लिए कर रहा हूँ, तो उसको पता है कि बटन पे ही बोल रहा हूँ। यहाँ पे मैं बता रहा हूँ कि बेसिकली इस बटन का ही विथ करो, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे क्लासेस आ सकते हैं ना, ये स्पेसिफिक बटन का था, मैं यहाँ कुछ भी क्लासेस बना सकता हूँ। तो अब यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन आप देखोगे यहाँ पे मीडिया क्वेरी काम नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि आपने बताया है कि बस जब 760 से ऊपर हो तो क्या होना चाहिए, तो ऑलरेडी है, राइट। जो विथ ऑटो ले रहा है बटन, जितना कंटेंट हो उतना ही साइज़ ले रहा है। लेकिन अब मुझे ये बताना पड़ेगा कि अगर सेवन सिक्स बाई डिफ़ॉल्ट कितना रहो, बाई डिफ़ॉल्ट ये 100% लेना चाहिए, ठीक है, पूरा जितना स्पेस हो, लेकिन अगर स्क्रीन साइज़ बड़ा है तो ज़्यादा ले लो। तो अब अभी देखिए, जैसे ही छोटा करता हूँ ऑटो हो जाता है, यानी अभी स्क्रीन साइज़ बड़ी हो गई, और जैसे ही मैं स्क्रीन साइज़ छोटा करता हूँ पूरा फुल ले लेता है, यानी कि अभी ये अप्लाई हो रही है। और जैसे ही मैं स्क्रीन साइज़ बड़ा करता हूँ, यानी 768 से ऊपर जाता है, सेवन इंक्लूडिंग 768, तो ये अप्लाई हो जाती है। तो नॉर्मल मीडिया क्वेरी है, राइट, जैसा आप लिखते हो। सो आई होप आपको समझ में आया होगा, और ये आपकी चॉइस है, आप जैसा यूज़ करना चाहे। आपके पास जैसा मैंने बताया दो चॉइस है, है ना। बेसिकली हमारा मेन मुद्दा क्या है कि एट द एंड आप एक कंपोनेंट लिख रहे हो, उसके दो पार्ट होते हैं, JS, ठीक है, और एक CSS। इन दोनों को सेपरेट रखना मेरी चॉइस है। आप चाहे तो एक साथ भी लिख सकते हो यूजिंग स्टाइल कंपोनेंट, और नहीं तो आप अलग करना चाहते हो तो आप मॉड्यूल यूज़ कर सकते हो, ठीक है, CSS module. बस इतना सा है कि आपका जो कंपोनेंट है इसका जो भी CSS पार्ट है इसी पे लगे, राइट, दूसरे पे ना हो, है ना। ये अगर आप पोचारा कर रहे हो तो क्या इसी कॉम्प इस अपने घर का ही पोचारा हो, दूसरे का पोचारा ना हो जाए गलती से। इसके लिए क्या अपने पास है, इसको बोलते हैं स्कोप्ड, Scoped styles, ठीक है। ये यानी कि ये स्कोपिंग है, यानी कि ये बाहर नहीं जा सकता। कब? जब आप मॉड्यूल यूज़ करते हो या फिर जो स्टाइल कंपोनेंट है ना। और जा नहीं सकता क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्लासेस के साथ आपका मॉड्यूल में कैसा हो रहा है, आपका जो बटन का एग्जांपल, जो कंपोनेंट है एग्जांपल बटन, और उसके बाद जो क्लास है बटन, और उसके बाद कुछ यूनिक की लग जाता है ना, ये चीज़। इसीलिए अगर लेट से किसी ने और ने बटन भी बनाया तो मैच नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि वो बनाएगा दूसरे कंपोनेंट में, है ना, और फिर ये बटन, फिर उसके बाद यूनिक की, तो मैच नहीं करने वाला। तो यहाँ पे सेम चीज़, ओवरलैपिंग से छुटकारा मिल गया, ठीक है, कन्फ्लिक्टिंग से छुटकारा मिल गया CSS, ठीक है। और उसके बाद जो भी ये यानी कि डर जो कि भाई कोई आपका CSS ना लिख दे, ओवर राइट ना कर दे CSS स्टाइल, सबसे छुटकारा मिल गया। तो ये सही, ये अप्लाई करोगे तो ये इससे छुटकारा मिल जाएगा। सो आई होप आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.